दोस्तों, डेमोक्रेसी यानी एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जहां सिटीजन्स अपने लीडर को, अपने रिप्रेजेंटेटिव को खुद चुनते हैं। डेमोक्रेसी में ना सिर्फ सिटीजन्स को उनके सभी राइट्स मिलते हैं बल्कि उनकी फ्रीडम, रिस्पेक्ट, डिग्निटी और ना जाने क्या-क्या। इसीलिए तो डेमोक्रेसी के इतने सारे खास फीचर्स और फैसिलिटीज की वजह से ही इसे बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट माना गया है। और डेमोक्रेसी की इतनी सारी खास चीजों की वजह से ही इसे वर्ल्ड वाइड लार्ज स्केल पर अपनाया भी जा रहा है। लेकिन दोस्तों, आज भी वर्ल्ड में अराउंड वन फोर्थ कंट्रीज ऐसी हैं जो कि नॉन डेमोक्रेटिक हैं। यानी कि दोस्तों, नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज आज भी बहुत सी प्रॉब्लम्स को फेस कर रही हैं। तो आखिर ऐसा क्या रीजन है कि इतनी सारी कंट्रीज आज भी डेमोक्रेसी को नहीं अपना पाई? वो कौन से चैलेंजेस को फेस कर रही है डेमोक्रेसी को अपनाने में? तो दोस्तों, इस सब के बारे में जानने से पहले आप मुझे एक बात बताइए कि अगर हमें कोई प्लांट यानी कि कोई पौधा लगाना होता है तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, हमें क्या चाहिए होता है? दोस्तों, सबसे पहले तो हमें सीड चाहिए, जिस सीड को हम मिट्टी के नीचे दबाएंगे, यानी कि वो उसकी फाउंडेशन होगी। एक बार वो फाउंडेशन ले हो गई तो उसके बाद टाइम के साथ उसकी डेली केयर करते करते वो प्लांट ग्रो करेगा, यानी कि वो एक्सपैंड होगा। और साथ ही जब इसे और टाइम देंगे हम, इसकी और केयर करेंगे तो ये और बड़ा होता जाएगा और इसकी रूट्स और ज्यादा डीप होती जाएंगी। यानी कि दोस्तों, फाउंडेशन, एक्सपेंशन और डीपनिंग से ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट होगा। और ऐसा ही होता है डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज के केस में भी। दोस्तों, असल में नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज इन्हीं चैलेंजेस को फेस करती हैं। सबसे पहले डेमोक्रेसी को अपनाने के रास्ते में वो चैलेंज को फेस करती है फाउंडेशनल चैलेंज को। यानी कि दोस्तों, उन्हें वहां अपनी कंट्री में डेमोक्रेसी के बेस को सेटअप करना है, क्योंकि नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज में डिक्टेटर्स अक्सर मिलिट्री का सहारा लेकर ही कंट्री पर कंट्रोल रखते हैं। तो मिलिट्री रूल, मिलिट्री पावर्स को कंट्रोल कर कर एक फ्री स्टेट को एस्टैब्लिश करना है, एक फाउंडेशन को लेकर करना है डेमोक्रेसी की, और तभी यहीं से शुरुआत होगी डेमोक्रेसी की ग्रोथ की। इसके अलावा दोस्तों, सेकेंड मेजर चैलेंज जो नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज के सामने आता है वो है एक्सपेंशन का, क्योंकि एक बार अगर फाउंडेशन बिछ गया, यानी कि एक बार डेमोक्रेसी की नींव बिछ गई, तो उसके बाद उसकी एक्सपेंशन बहुत ज्यादा जरूरी है। यानी कि डेमोक्रेसी के जो प्रिंसिपल्स, जो गाइडलाइंस हमने प्रोवाइड किए हैं वो अच्छे से अप्लाई हो, हर कोई उन्हें फॉलो करे, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि डेमोक्रेसी में एग्जाम्पल के तौर पर अगर बात करें तो विमेन को इक्वल राइट्स देना, माइनॉरिटी को इक्वल राइट्स देना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसीलिए इन बातों का खास ध्यान देने से ही डेमोक्रेसी की एक्सपेंशन होगी। वैसे दोस्तों, ये चैलेंज सिर्फ नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज नहीं बल्कि बहुत सी डेमोक्रेटिक कंट्रीज भी फेस कर रही हैं, जैसे कि इंडिया। इंडिया में भी तो बहुत से लॉज बनाए गए हैं, जैसे कि इक्वल राइट्स को लेकर, सिटीजन्स को लेकर, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को लेकर, पर फिर भी ये सब देखने को मिलता है। यानी कि ये प्रिंसिपल्स यूज तो किए गए हैं लेकिन इनकी इंप्लीमेंटेशन उतनी अच्छी और स्ट्रांग नहीं है।
इसीलिए दोस्तों इस तरह से एक्सपेंशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि काफ़ी अच्छे से ध्यान दिया जाए कि सभी प्रिंसिपल हर कास्ट, हर रिलीजन, हर ग्रुप पर इंप्लीमेंट हो। इसके बाद दोस्तों लास्ट मेजर चैलेंज जो नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज और सभी डेमोक्रेटिक कंट्रीज भी फेस करती हैं वो है challenge of deepening of democracy, यानी कि यहाँ डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स, रूल्स, रेगुलेशंस सब कुछ है, वो इम्प्लीमेंट भी करे गए हैं, लेकिन वो इतने स्ट्रांगली नहीं इम्प्लीमेंट किए गए कि हर कोई उन्हें फॉलो करे। यहाँ डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स की स्ट्रेंथनिंग की प्रॉब्लम सामने आती है। जैसे कि दोस्तों आप यूएसए जैसी बड़ी डेमोक्रेटिक कंट्री का ही एग्जाम्पल ले लीजिए, वो इतनी डेवलप्ड कंट्री है, इतनी बड़ी डेमोक्रेटिक कंट्री है, पर फिर भी वहाँ आज भी कुछ कुछ एरियाज में ब्लैक्स और वाइट्स के बीच डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है, यानी कि कलर को लेकर डिस्क्रिमिनेशन है, जबकि ये बहुत ज़्यादा गलत है और ये डेमोक्रेसी में बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर भी डेमोक्रेसी की डीपनिंग यानी रूट्स की पक्के होने की जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा है। ऐसे में दोस्तों ये तीन मेजर चैलेंजेस हैं जो नॉन डेमोक्रेटिक और डेमोक्रेटिक कंट्रीज फेस करती हैं। इन चैलेंजेस को ओवरकम कर कर ही एक प्रॉपर डेमोक्रेटिक कंट्री को एस्टैब्लिश, फॉर्म किया जा सकता है। वैसे यहाँ इन बातों का खास ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि गवर्नमेंट में जो डिसीजन मेकिंग अथॉरिटीज़ हैं उनमें सिर्फ रिच और पावरफुल लोगों का रूल ना हो या उनकी इन्वॉल्वमेंट ना हो, बल्कि ऑर्डिनरी सिटीजन्स की भी कंप्लीट इन्वॉल्वमेंट हो, तभी तो मेजॉरिटी और माइनॉरिटी का रूल होगा और तभी एक डेमोक्रेटिक कंट्री एस्टैब्लिश होगी। दोस्तों इसी के साथ हमने कवर कर लिया है आज के लेक्चर को। अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलकर बात करेंगे कि किस तरह से डिफरेंट कंटेक्स्ट में कंट्रीज डिफरेंट चैलेंजेस को फेस करती हैं। ये चैलेंजेस हर कंट्री के लिए सेम नहीं है। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching. I am sure students आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से एक मजेदार तरीके से अपने हर कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए PuStack app, जहां आपके लिए और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपके लिए सैम्पल पेपर्स हैं, back exercise solutions, step videos and much more. So what are you waiting for? Download the app now.